मैंने दिल्ली के मुख्य मंत्री का कार्यभाद सम्हाला है जिम्मेदारी सम्हाली है आज मेरे मन की वोही व्यथा है जो भरजी की थी जब भगवान श्री राम 14 वर्ष के लिए अयोध्या से वनवास पे गए और भरजी को अयोध्या का शासन सम्हालना पड़ा जिस तरह भरजी ने 14 साल तक भगवान श्री राम की खणाओ रखकर अयोध्या का शासन सम्हाला उसी तरह से आने वाले चार महीने के लिए मैं दिल्ली सरकार चलाओंगी भगवान श्री राम ने अपने पिताजी द्वारा दिये गए एक वचन को निभाने के लिए 14 साल का वनवास विकार किया इसी लिए हम भगवान श्री राम को मर्यादा पुर्शुर्तम कहते हैं उनकी जिन्दगी हम सब के लिए मर्यादा और नेतिक्ता की एक मिसाल है बिल्कुल उसी तरह अर्विन केजरी वारजी ने इस देश की राजनीती में मर्यादा और नेतिक्ता की एक मिसाल कायम की है पिछले दो साल से भारती जन्ता पाटी ने अर्विन केजरी वारजी पर कीचर उच्छालने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी उन पर जूटे मुकदमे लगाए उनको गिरफतार किया उनको छे महीने तक जेल में रखा चब अर्विन केजरी वारजी को सुप्रीम कोट ने जमानत दी तो उन्होंने कहा कि अर्विन केजरी वारजी की गिरफतारी एक दुर्भावना के तहत हुई शायद कोई भी और नेता होता तो मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैठने से पहले दो मिनट भी नहीं सोचता लेकिन अर्विन केजरी वारजी ने कहा कि मैं तब तक मुख्यमंत्री की इस कुरसी पे नहीं बैठूँगा जब तक दिल्ली के लोग उनकी इमानदारी पर भरोसा नहीं दिखाते मुझे पूरा भरोसा है कि फरवरी में चार महीने में जो आने वाले चुनाव है दिल्ली के लोग अपने प्यार के साथ अपने आशिरवाद के साथ अपने भरोसे के साथ फिर से अर्विन केजरी वाल जी को मुख्यमंत्री की कुरसी पे बठाएंगे तब तक ये कुरसी इसी कमरे में रहेगी अर्विन केजरी वाल जी का इंतसार करेगी